आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले एक अपील। देश भर में 18 साल से अधिक आयु के सभी लोगों के लिए सरकारी केंद्रों में निशुल्क टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। आपसे अपील है कि कोविड रोधी टीका जरूर लगवाएं। कोरोना महामारी के प्रति कोई भी लापरवाही न बरतें। जब तक आवश्यक न हो घर से बाहर न निकलें और इन आसान उपायों का पालन करें। मास्क लगाएं, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, बार बार हाथ धोएं और साफ सफाई रखें। टीका अवश्य लगवाएं। कोविड से संबंधित जानकारी और उनके मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन कार्यरत है। इसका नंबर है zero double one two three nine seven eight zero four six और वन जीरो सेवन फाइव। सबसे पहले मुख्य समाचार। केंद्रीय मंत्रिमंडल में तैंतालीस नए मंत्रियों को शामिल करने के बाद प्रधानमंत्री ने मंत्रालय भी बांटे। ज्योतिरादित्य सिंधिया नागरिक उड्डयन और डॉक्टर वीरेंद्र कुमार को सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय मिला। नवनियुक्त राज्यपाल मंगूभाई छगनभाई पटेल आज शपथ लेंगे और इंग्लैंड यूरो कप के फाइनल में रविवार को इटली से होगा मुकाबला। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के नए मंत्रिपरिषद के विभागों की घोषणा कर दी गई है। मध्य प्रदेश से ज्योतिरादित्य सिंधिया को नागरिक उड्डयन मंत्री और डॉक्टर वीरेंद्र कुमार को सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री बनाया गया है। वहीं प्रहलाद सिंह पटेल जल शक्ति और खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय संभालेंगे। फग्गन सिंह कुलस्ते स्टील और ग्रामीण विकास राज्य मंत्री का दायित्व संभालेंगे। अमित शाह गृह विभाग के अलावा नए सहकारिता मंत्री बनाए गए हैं। धर्मेंद्र प्रधान नए शिक्षा मंत्री और अश्विनी वैष्णव नए रेल मंत्री होंगे। किरेन रिजिजू कानून मंत्री होंगे। हरदीप सिंह पुरी पेट्रोलियम मंत्री बनाए गए हैं। वे आवासन और शहरी विकास मंत्रालय के भी मंत्री बने रहेंगे। अनुराग ठाकुर नए सूचना और प्रसारण मंत्री होंगे। उन्हें युवा कार्य और खेल मंत्रालय भी दिया गया है। मनसुख मंडाविया को नया स्वास्थ्य मंत्री बनाया गया है। उनके पास रसायन और उर्वरक मंत्रालय भी रहेगा। सर्बानंद सोनोवाल नए पोत परिवहन और जहाजरानी मंत्री होंगे। उन्हें आयुष मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार भी दिया गया है। भूपेंद्र यादव श्रम मंत्री होंगे। जनता दल यूनाइटेड के नेता रामचंद्र प्रसाद सिंह को इस्पात मंत्री बनाया गया है। एलजेपी के नेता पशुपति कुमार पारस खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री होंगे। डॉक्टर वीरेंद्र कुमार को नया सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री बनाया गया है। नारायण राणे सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्री होंगे। पुरुषोत्तम रूपाला को मत्स्य पशुपालन और डेयरी विभाग का कैबिनेट मंत्री बनाया गया है। राजकुमार सिंह कैबिनेट मंत्री के रूप में बिजली और नवीन और नवकरणीय ऊर्जा मंत्रालय का कार्यभार संभालेंगे। गिरिराज सिंह को ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री बनाया गया है। जी किशन रेड्डी नए संस्कृति और पर्यटन मंत्री होंगे। पीयूष गोयल वाणिज्य मंत्रालय में बने रहेंगे और उपभोक्ता खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय तथा कपड़ा मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार भी संभालेंगे। मीनाक्षी लेखी विदेश मंत्रालय और संस्कृति मंत्रालय में राज्य मंत्री बनाए गए हैं।
डॉक्टर एल मुरुगन सूचना और प्रसारण राज्य मंत्री होंगे। वे मत्स्य, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय में भी राज्य मंत्री बने रहेंगे। केंद्रीय मंत्रिमंडल के विस्तार में युवाओं को अवसर दिया गया है, इसलिए अब मंत्रिमंडल की औसत आयु इकसठ साल से घटकर अट्ठावन साल हो गई है। मंत्रिमंडल में चौदह सदस्यों की आयु पचास साल से भी कम है। मंत्रिमंडल में सहयोगी दलों जनता दल यूनाइटेड, लोक जनशक्ति पार्टी और अपना दल को भी प्रतिनिधित्व मिला है। वहीं महिला मंत्रियों की संख्या भी अब ग्यारह हो गई है। गौरतलब है कि कल हुए विस्तार में बारह मंत्रियों की छुट्टी हो गई है, जबकि पंद्रह कैबिनेट और अट्ठाईस राज्य मंत्रियों सहित कुल तैंतालीस नए मंत्री शामिल किए गए हैं। मंत्रिमंडल में पच्चीस राज्यों को प्रतिनिधित्व मिला है। अब अन्य पिछड़ा वर्ग से सत्ताईस मंत्री, अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग से बारह मंत्री हैं। प्रदेश के नवनियुक्त राज्यपाल मंगूभाई छगनभाई पटेल आज मध्यप्रदेश के तीसवें राज्यपाल के रूप में पद ग्रहण करेंगे। वे कल भोपाल पहुंच गए हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने विमानतल पर उनका स्वागत किया। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। देश भर में अब तक राष्ट्रीय टीकाकरण अभियान के अंतर्गत छत्तीस करोड़ तेरह लाख से अधिक कोविड के टीके लगाए गए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि पिछले चौबीस घंटों के दौरान छत्तीस लाख से अधिक टीके लगाए गए। देश में स्वस्थ होने की दर सत्तानवे दशमलव एक आठ प्रतिशत हो गई है। कल सैंतालीस हजार से अधिक रोगी स्वस्थ हुए हैं। पिछले चौबीस घंटों के दौरान कोरोना के सैंतालीस हजार से अधिक नए रोगियों की पुष्टि हुई है। इस समय देश में चार हजार उनसठ लाख नौ सौ बीस लोगों का उपचार चल रहा है। प्रदेश में एक जुलाई से टीकाकरण के लिए महाअभियान चलाया जा रहा है। टीकाकरण महाअभियान के अंतर्गत कल चार लाख इकतीस हजार से अधिक लोगों को टीका लगाया गया। सबसे अधिक बयालीस हजार पांच सौ ग्यारह टीके इंदौर में और सत्ताईस हजार टीके भोपाल में लगे हैं। इसी बीच मध्यप्रदेश में बीते चौबीस घंटों में कोरोना संक्रमण के अट्ठाईस नए मामले मिले हैं, जबकि इसी दौरान बत्तीस लोग स्वस्थ हुए हैं। प्रदेश में सक्रिय प्रकरणों की संख्या घटकर चार सौ इकतालीस रह गई है। प्रदेश में कल चौहत्तर हजार से अधिक नमूनों की जांच की गई। भोपाल के जेपी अस्पताल में मरीजों को बिजली के संकट से बचाने के लिए महिला डॉक्टर ने अनूठी पहल की है। गांधीनगर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की डॉक्टर श्रद्धा अग्रवाल के पति प्रभात कुमार सक्सेना कोरोना से चार माह पहले 19 फरवरी को जिंदगी से जंग हार गए। वे सौर ऊर्जा पर काम कर रहे थे। उनके काम को आगे बढ़ाते हुए पत्नी डॉक्टर श्रद्धा ने जेपी अस्पताल में निजी खर्चे पर 25 केवी का सोलर प्लांट लगवाया है। बिजली जाने पर भी पूरा अस्पताल रोशन रहेगा। कल अस्पताल के डॉक्टर्स और स्टाफ के साथ डॉक्टर श्रद्धा की मौजूदगी में प्लांट का लोकार्पण हुआ। सौर प्लांट लगने से सालाना बिल में तीन लाख की बचत होगी।
यूरो कप फुटबॉल में इंग्लैंड ने फाइनल में प्रवेश कर लिया है। उसने सेमीफाइनल में अतिरिक्त समय में डेनमार्क को दो एक से हराया। इंग्लैंड की टीम पहली बार यूरो कप के फाइनल में पहुंची है। अब रविवार को वेम्बले में फाइनल मैच में इंग्लैंड का मुकाबला इटली से होगा। पहले सेमीफाइनल में इटली ने स्पेन को हराकर फाइनल में प्रवेश किया था। टोक्यो ओलंपिक खेलों के आयोजन में अब कुछ दिन ही बाकी रह गए हैं। आकाशवाणी से जारी विशेष ओलंपिक श्रृंखला में आज हम बात करेंगे मुक्केबाज विकास कृष्ण की। ओलंपिक में मुक्केबाजी में देश के खिलाड़ी बेहतर प्रदर्शन करते रहे हैं। दस फरवरी उन्नीस सौ बानवे को हिसार, हरियाणा में जन्मे विकास एक अनुभवी फाइटर हैं, जिनका दस साल से अधिक का शानदार बॉक्सिंग करियर है। 2010 के एशियाई खेलों और 2018 के राष्ट्रमंडल खेलों में उन्होंने स्वर्ण पदक जीतकर देश का गौरव बढ़ाया। विकास कृष्ण ने 2012 में लंदन में पहली बार ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व किया। विकास विजेंदर सिंह के बाद देश के दूसरे मुक्केबाज हैं जिन्होंने तीसरी बार ओलंपिक कोटा हासिल किया है। उधर कोविड नाइन्टीन के मद्देनजर तोक्यो में ओलंपिक मशाल रिले को रद्द कर दिया गया है। शुक्रवार से तोक्यो में सार्वजनिक रिले कार्यक्रमों को अब ऑनलाइन माध्यम से किया जाएगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी भोपाल, नर्मदापुरम, ग्वालियर और चंबल संभाग में शिकायत निवारण शिविर का आयोजन किया जा रहा है। उज्जैन में कल 9 जुलाई से 11 जुलाई तक शनिचरी अमावस्या के पर्व पर शनि मंदिर में प्रवेश और शिप्रा नदी के विभिन्न घाटों पर स्नान प्रतिबंधित किया गया है। रीवा में स्वामी विवेकानंद करियर मार्गदर्शन योजना के अंतर्गत शासकीय टीआरएस कॉलेज में संभाग स्तरीय मार्गदर्शन और परामर्श केन्द्र का शुभारंभ हुआ। शिवपुरी जिले में चौदह बच्चों को मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन बाल कल्याण योजना का लाभ मिला है। निवाड़ी जिले में महा टीकाकरण अभियान के तहत युवाओं और बुजुर्गों ने उत्साहपूर्वक टीका लगवाया। बालाघाट में पंचायत और ग्रामीण विकास राज्य मंत्री रामखेलावन पटेल ने कल कलेक्ट्रेट सभाकक्ष में ग्रामीण विकास योजनाओं की समीक्षा की। नीमच जिले में आज कोविशील्ड वैक्सीन की दस हजार डोज लगाई जाएंगी। सतना में बैंकों की जिला परामर्शदात्री और समीक्षा समिति की बैठक में प्रधानमंत्री स्वनिधि स्ट्रीट वेंडर योजना के सभी स्वीकृत प्रकरणों में ऋण वितरण के निर्देश दिए गए। रायसेन जिला न्यायालय में दस जुलाई को नेशनल लोक अदालत का आयोजन होगा। बुलेटिन के अंत में आप सभी से एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।